हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं K twelve, that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक all the classes, all the subjects for every student. सारे हमारे प्यारे बच्चों के लिए free of cost quality education rich videos हम प्रोवाइड कराते हैं और आपको हर तरह का पॉसिबल क्वेश्चन, हर तरह का पॉसिबल कॉन्सेप्ट डिटेल में समझाते हैं only on Magnet Brains YouTube channel. आप हमारे सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल, हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर भी देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई कोर्स एनरोलमेंट नहीं है, कोई कूपन कोड नहीं लगाना है। बढ़िया तरीके से बिंदास होकर बढ़िया वाली पढ़ाई करो दोस्त, बेस्ट फैकल्टीज के साथ, बेस्ट जगह पर। इसी के साथ बताना चाहता हूं कि हमारे जो प्यारे से हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, विद्यार्थी हैं, जो कक्षा छह से लेकर कक्षा बारह के बीच किसी भी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड से रिलेटेड हैं, तो दोस्त घबराना नहीं है। हिंदी मीडियम वाला चैनल हमारा बढ़िया Magnet Brains Hindi medium YouTube channel है, आप उस पर जाके अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। तो भाई मेरे पास कमेंट में कई बार कई बार इतने कमेंट्स आते हैं कि सर लाइव क्लासेस में स्पेशली कि सर हिंदी में पढ़ाइए ना प्लीज, हिंदी मीडियम हिंदी में पढ़ाइए ना, हिंदी मीडियम। तो दोस्त हिंदी मीडियम का यूट्यूब चैनल है, जाओ वहां पर पढ़ाई करो। अगर आप कक्षा छह से बारह के आसपास किसी भी कक्षा में, छह से लेकर बारह किसी भी कक्षा में और इन पांच बोर्ड से रिलेटेड है, तो बढ़िया पढ़ाई होगी दोस्त वहां पर आपकी। जाकर चेकआउट जरूर करना है ना। सारे वीडियोस मिलेंगे जैसे यहां इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को मिलते हैं, सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्म में वहां पर भी अरेंज्ड हैं। क्वालिटी रिच एजुकेशनल वीडियोस हैं, मजा आ जाएगा तुम्हें, है ना। और अब बात कर लेते हैं इंग्लिश मीडियम के बच्चों से। इंग्लिश मीडियम के सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चे जितने भी लोग हैं भाई, आप अपने लिए बेस्ट क्वालिटी रिच, बहुत क्वालिटी रिच वाले E-Notes, ई बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं हर सब्जेक्ट के लिए। जी हां, आपको मात्र एक काम करना है, that is go on our website. हमारी वेबसाइट है www.magnetbrains.com और आपको वहां पर क्लिक करना है Grab E-Notes पे। एक ऑप्शन आएगा ऊपर, Grab E-Notes पे क्लिक कर देना दोस्त। उसके बाद अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेना, सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, डाउनलोड कर लेना और बढ़िया पढ़ाई कर लेना। यार किस बात की देरी है दोस्त। चलिए शुरू करते हैं आज का बढ़िया वाला लेक्चर। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं दोस्त कि भैया अपने पास पेन पेपर निकाल के बैठना, प्रैक्टिस करना, जो मैं पढ़ाऊं उसको लिखना, जो मैं दिखाऊं उसका स्क्रीनशॉट लेना, फिर पेशेंस रखना और फिर प्रोग्रेस अपने आप आ जाएगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ये रही हमारी पहली स्लाइड। आज का जो टॉपिक है वो है rational function. अभी इसको मत देखो, इसको मैं पढ़ाऊंगा। पहले मुझे rational function क्या है, क्या से काम करता है, कैसे वर्क करता है, everything I will tell you about rational function. लेकिन उसके लिए आपको तसल्ली रखनी पड़ेगी दोस्त। क्या सर तसल्ली रखनी पड़ेगी? जी हां, तुम्हें याद है रैशनल नंबर तो तुमने पढ़ रखा है, इसको अभी अभी मत पढ़ो इसको, ठीक है। अभी तुम रैशनल नंबर देखो।
What are rational numbers? याद करो रैशनल नंबर्स क्या है, सोचो तुम थोड़ा सा सोचो, अगर तुम्हें याद आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। रैशनल नंबर्स जो बढ़िया वाला बच्चा है ना उसको याद आ जाएगा। क्लास 8 ऑनवर्ड रैशनल नंबर पढ़ाया जाए। देखो कोई भी नंबर, कोई भी नंबर जब p अपॉन q के फॉर्म का होता है, कोई भी नंबर जब p अपॉन q के फॉर्म का होता है, जहां पर p बिलोंग करता है इंटीजर, मतलब p एक इंटीजर होता है, q भी एक इंटीजर होता है, बस फर्क इतना है कि q जीरो के बराबर नहीं हो सकता। ये कंडीशन फुलफिल करा दी। मतलब sir minus one upon six बिल्कुल होगा ये रैशनल नंबर। सर मतलब, मतलब टू अपॉन नाइन बिल्कुल होगा ये रैशनल नंबर। सर मतलब वन, हाँ बिल्कुल होगा, वन को अपन वन अपॉन वन लिख सकते हैं, बिल्कुल होगा। माइनस फाइव अपॉन थ्री बिल्कुल होगा रैशनल नंबर। ये सारे रैशनल नंबर्स हैं। इतनी बात क्लियर आई। कुछ भी लिख दो आप, कुछ भी अपॉन कुछ भी, बस एक बात ध्यान रखना, ये कंडीशंस फॉलो होनी चाहिए कि ये भी एक इंटीजर हो, नीचे भी एक इंटीजर हो और नीचे जीरो ना हो, बस। क्लियर है? हाँ सर। बेटा बिल्कुल इसी चीज को फॉलो करते हुए rational functions बन गए। कैसे सर बताता हूं, ध्यान देना, अपन कंपेयर करेंगे इससे, ठीक है, अपन इससे कंपेयर करेंगे। अब बात कर लेते हैं rational functions की, और ये बहुत इंपॉर्टेंट functions है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट functions है rational functions, राइट। देखो क्या है, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना जी सर। Rational functions बेसिकली क्या होते हैं ना कि ऐसा फंक्शन, ऐसा फंक्शन, ध्यान से सुनना बेटा, ऐसा फंक्शन एफ एक्स जिसके इक्वल में जो चीजें लिखी हो वो बड़ी भयानक सी दिखे। कैसी सर? मतलब ऊपर भी एक, ध्यान से सुनिएगा, ऊपर भी एक फंक्शन होगा, ऊपर भी एक फंक्शन होगा, अपन लिख लेते हैं इसको पीएक्स लिख लेते हैं, इसको पीएक्स लिख लेते हैं, ठीक है। फंक्शन पीएक्स है, p is not polynomial, p is function, इसको फंक्शन पढ़ेंगे। फंक्शन को अपन एफ से भी दिखा सकते हैं, जी से भी दिखा सकते हैं और, आ, पी से भी दिखा सकते हैं, ठीक है, डन सर। होगा क्या, गौर से सुनना कि अपने पास एक rational function तब आता है जब हमारे पास समथिंग अपॉन समथिंग दिख जाए, और उसमें ध्यान रखना यहां पर और यहां पर भी functions होंगे, मतलब समथिंग अपॉन समथिंग में ऊपर भी फंक्शन नीचे भी फंक्शन लिख देते हैं सर। ऊपर हमारे पास एक फंक्शन रहता है एफ, एफ एक्स और नीचे रहता है हमारे पास एक फंक्शन जी एक्स, दोनों फंक्शन होते हैं दोस्त। मैं फिर बोल दे रहा हूं, ये जो एफ एक्स है, ये जो जी एक्स है, ये दोनों ही functions होते हैं, पर कौन से functions? ये पॉलिनोमियल functions होते हैं, ये पॉलिनोमियल functions होते हैं। कंडीशन याद रखना, नीचे जीरो नहीं होगा। जीरो भी एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल फंक्शन नहीं, जीरो पॉलिनोमियल फंक्शन है। जीरो भी एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। जैसे यहां रैशनल नंबर में नीचे जीरो नहीं हो सकता, वैसे ही बेटा जी एक्स भी जीरो नहीं हो सकता, ये याद रखना। और मैं सच्ची बताऊं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है इस पूरे टॉपिक की, इस पूरे वीडियो की, इस पूरे सेशन की, ये सबसे ज्यादा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। क्या, जैसे मैं तुमको एक फंक्शन लिख के देता हूं, f x is equal to Two x square minus six upon x minus three. अब तुमने सबसे पहले क्या करना है, तुमने चेक करना है कि ये कौन सा फंक्शन है। सर ये आइडेंटिटी फंक्शन है, सर ये कांस्टेंट फंक्शन है, सर ये अपना पॉलिनोमियल फंक्शन है, या ये अपना rational function है। तो ये पता करने के लिए तुम्हें बहुत ध्यान से पहले ये पढ़ना पड़ेगा कि यार ये तो समथिंग अपॉन समथिंग है, ठीक है, ऊपर जो है ये पॉलिनोमियल है क्या? हाँ पॉलिनोमियल है। Two x square minus six जो है, two x square minus six, बेटा ये एक पॉलिनोमियल है। अगर ये एक पॉलिनोमियल है तो इसको अपन पी एक्स मान लेते हैं, ठीक है सर, पी एक्स मान लेते हैं, ठीक है। क्या नीचे भी ये पॉलिनोमियल है? हाँ यार ये भी पॉलिनोमियल है, इसको जी एक्स मान लेते हैं, ठीक है, g x is equal to x minus three. तो जब पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल आ जाए तो समझ जाना कि ये पूरा का पूरा रैशनल पॉली, rational function कहलाएगा। समझ गए? यस सर। अच्छा ध्यान से सुनना जी sir, one upon x square p x is equal to या f x is equal to one upon x square. बताओ ये पॉलिनोमियल फंक्शन है कि नहीं? बताओ ये पॉलिनोमियल फंक्शन है कि नहीं? सोचो, दिमाग से सोचो कि सर वन पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल फंक्शन है। कैसे है पॉलिनोमियल फंक्शन? वन एक पॉलिनोमियल होता है ना, one is a constant polynomial, polynomial तो है। तो सर ये भी एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, पीएफ लिख देता हूं मैं, ठीक है सर। एक्स स्क्वायर ये भी एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये भी पॉलिनोमियल फंक्शन है। सर ये इसका मतलब ये क्या है? ये पूरा का पूरा rational function होगा। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? सिंपल सिंपल सीधा कॉन्सेप्ट है, रैशनल नंबर की तरह rational function होते हैं, बिल्कुल रैशनल नंबर की तरह rational function होते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो तुम कहोगे कि सर इरेज कर दिया बिना बताए आपने। डन है बेटा, बिल्कुल डन है सर। आगे चलते हैं। <clears throat> डन डना डन डन, ठीक है, डन सर, बिल्कुल डन है, कोई समस्या नहीं। चलो अब देखते हैं सर आगे की क्या कहानी है, पूरी आगे की कहानी, जीशान सर की जुबानी, अरे जवानी नहीं जुबानी, ठीक है सर। चलो देखना, बात बड़ी ही टन है, और वो क्या है सर, थोड़ा रिकॉल करते हैं, ठीक है। क्या लिख रहा हूं मैं? rational function, ठीक है, ठीक है, rational function डन है सर। क्या होता है? एफ एक्स ले लो, जी एक्स ले लो या पी एक्स ले लो, जिससे भी आपको डिनोट करना है, ठीक है सर। मैंने लिया एफ एक्स, equal to कैसा दिखता है सर? भैया अपॉन में होगा, पहली बात तो समथिंग अपॉन समथिंग होगी, ठीक है, rational function की बात कर रहे हैं, ठीक है। कैसा दिखेगा? मतलब ऊपर भी सर, ऊपर जो है ना एक पॉलिनोमियल फंक्शन बैठा होगा, एक पॉलिनोमियल फंक्शन बैठा होगा ऊपर, और नीचे भी एक पॉलिनोमियल फंक्शन बैठा होगा। ये है सर सिस्टम, ये है सर सिस्टम। मतलब, मतलब सर ऊपर अगर पॉलिनोमियल फंक्शन बैठा होगा तो अपन उसको एक काम करते हैं पीएक्स मान लेते हैं। हाँ पीएक्स मान लो, फंक्शन है। देखो ये भी एक फंक्शन है, ये rational function है, है ना, ये rational function है, ये भी एक फंक्शन है, फंक्शन अपॉन फंक्शन, इसको जीएक्स मान लेते हैं। हाँ सर, तो ये सिस्टम हमें समझना है कि जब polynomial function upon polynomial function आ जाए तो उस पूरे रिजल्ट को हम क्या बोलते हैं? Rational function. क्या बोलते हैं? Rational function. ध्यान देने की बात यह है कि नीचे वाला बंदा जो बंदी है या बंदा है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ये पार्ट जीरो नहीं होना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। कोई समस्या? नो समस्या सर, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब तुम ये मत कहना सर यहां तो एफ एक्स लिखा आपने पी एक्स लिख दिया, अरे उससे कोई मतलब नहीं है यार, वहां एफ एक्स लिखा अपन पी एक्स लिख देंगे, आपकी मर्जी है यार, के एक्स ले लो एम एक्स ले लो, आपकी मर्जी है, इट्स अप टू यू, आपको कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है, ठीक है सर, डन। आगे चलते हैं। A rational function is a function that is the ratio of the polynomials. दो पॉलिनोमियल्स का रेशियो, रेशियो मतलब समथिंग अपॉन समथिंग, है ना। तो पहला पॉइंट तो क्लियर है सर कि rational function जो है y, वो किसके इक्वल होगा? Polynomial upon polynomial, simple, y is equal to polynomial upon different polynomial, same same polynomial नहीं, पॉली अपॉन पॉली, है ना, ठीक है sir. Any function of one variable x is called a rational function if it can be represented as this. ठीक है भैया, कोई भी एक फंक्शन है जिस, जिसको हम, जो को फंक्शन एफ एक्स है, वेरिएबल में है, सिंगल वेरिएबल, एक ही वेरिएबल एक्स में है, उसको अगर हम some polynomial function of x upon some polynomial function of g x ऐसे रिप्रेजेंट कर सकें तो हम उसको क्या बोलेंगे? Rational function. ठीक है सर, rational function बोलेंगे। एग्जाम्पल देख लो भाई, अब आ गई बढ़िया जानदार बात। एग्जाम्पल देखो सर, क्या है, f x is equal to, इन्होंने देखो एफ एक्स लिया, ठीक है, तो ऊपर इन्होंने लिखा x square plus x minus two upon, नीचे इन्होंने लिखा two x square minus two x minus three, ये लिख दिया इन्होंने। अब सुनते जाना सर जी, चेक करो जरा ऊपर पॉलिनोमियल है क्या? हाँ ये तो पॉलिनोमियल है। कैसे है सर पॉलिनोमियल, कैसे पता करते हैं सर जी? X की पावर देख लो टू है, x की पावर वन है, होल नंबर्स है, तो ये तो पॉलिनोमियल है। नीचे देखना सर जी, यार ये भी पॉलिनोमियल दिया है क्या नीचे अपॉन में? X की पावर देख लो, x की पावर टू, x की पावर वन, यानी ये भी पॉलिनोमियल है। तो सर हम क्या कह सकते हैं? ओ तेरी, हम तो ये बोल सकते हैं कि जो fx है क्या है, fx is a ratio of, ratio है भैया किसका, रेशियो ऑफ टू पॉलिनोमियल्स या टू पॉलिनोमियल functions. सर जी दो पॉलिनोमियल्स का ये तो रेशियो है, तो क्या इसको अपन ऐसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते? Fx is equal to ऊपर वाले पॉलिनोमियल को अपन कह देते हैं px और नीचे वाले पॉलिनोमियल को अपन कह देते हैं gx। लो सर हो गया रिप्रेजेंट, ऐसे रिप्रेजेंट हो गया, हो गया ये रैशनल पॉलिनोमियल, खत्म। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नीचे वाला gx है ये ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख दो दद्दा, क्या? gx should not be equal to zero, मतलब ये वाला part two x square minus two x minus three should not be equal to zero. इसकी रेंज डोमेन निकालने में बड़ा मजा आता है। ठीक है सर, डन हो गया, बिल्कुल झमाझम हो गया सर, मजा आ गया, डन है सर, बिल्कुल डन है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, moving on to our next one. ठीक है, हम्म ठीक है भाई, अभी इसको करते हैं अपन इरेज और आगे की स्लाइड देखते हैं सर, आगे की स्लाइड में क्या छुपा हुआ है। We know that every constant is a polynomial and hence the numerator of a rational function can be constant also. ओ भाई एक नई चीज पता चली, उसको मत देखियो अभी, उसको मत देखना अभी, ठीक है, उसको मत देख भाई, ठीक है, सुनते जाना जी sir. We know that every constant is a polynomial. पहली चीज, पहली चीज तो ये कि जो रैशनल पॉलिनोमियल है, आरपी लिख रहा हूं मैं, जिसको अपन एक काम करते हैं एफ एक्स से दिखा देते हैं और अपन कह देते हैं कि एफ एक्स है और ऊपर मतलब ऑब्वियस सी बात है पॉलिनोमियल अपन पॉलिनोमियल होगा, हाँ सर पॉलिनोमियल अपन पॉलिनोमियल होगा, P x upon g x है ना, एक पॉलिनोमियल पी एक्स एक पॉलिनोमियल जी एक्स। सुनते जाना मेरी बात बहुत गौर से सुनना। यहां यह कहा गया है, यह बहुत कंफ्यूजिंग बात है, कंफ्यूज हो जाओगे तुम, बहुत कंफ्यूज हो जाओगे। यहां यह कहा गया है कि न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर जो है, हम्म, ये जो न्यूमरेटर है और ये जो डिनोमिनेटर है, वो ये कह रहा है कि दोनों पॉलिनोमियल होने चाहिए अगर रैशनल पॉलिनोमियल बनना है इसको तो। हाँ बिल्कुल, पूरे दोनों पॉलिनोमियल्स होने चाहिए, ऊपर भी पॉलिनोमियल नीचे भी। नंबर्स भी तो पॉलिनोमियल्स होते हैं कांस्टेंट वाले, नाइन एट फाइव, हाँ सर होते हैं, सुनते जाना, बिल्कुल होते हैं। अगर न्यूमरेटर में नंबर्स आ जाएं, अगर न्यूमरेटर में नंबर्स आ जाएं, कांस्टेंट नंबर्स आ जाएं, कांस्टेंट पॉलिनोमियल, कांस्टेंट पॉलिनोमियल याद है ना, कांस्टेंट पॉलिनोमियल, अरे वन माइनस टू एट, यही तो कांस्टेंट पॉलिनोमियल्स होते हैं जिनमें नंबर्स होता है बस, ठीक है, अपॉन, पर नीचे कांस्टेंट पॉलिनोमियल नहीं आएंगे, नॉन कांस्टेंट, तब जाके हम इसको कह सकते हैं कि हां ये इस कंडीशन में यस ये रैशनल पॉलिनोमियल कहलाएगा। एग्जाम्पल बताऊंगा अभी, डोंट वरी, रैशनल पॉलिनोमियल कहलाएगा। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल सुनते जाना जी सर। अगर हम ऊपर टू ले लें और नीचे ले लें x माइनस थ्री, ये अब कहलाएगा अपना रैशनल पॉलिनोमियल। क्यों? ऊपर एक नंबर, ऊपर एक कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ गया, नंबर आ गया न्यूमरेटर में, और नीचे एक प्रॉपर नॉन कांस्टेंट, ये कांस्टेंट पॉलिनोमियल नहीं है, this is not a constant polynomial, x है इसमें x माइनस थ्री है। ऐसी कंडीशन आ जाए तो आप कह दोगे यस ये अपना आरपी है, यानी रैशनल, rational function है, रैशनल पॉलिनोमियल लिख दिया मैंने, rational function है, ठीक है, ये इस कंडीशन में rational function है। लेकिन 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 बेटा अब सुन लो उल्टी बात, क्या सर? अब सुन लो तुम उल्टी बात, क्या सर? अगर ऊपर एक नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, जैसे x square plus two, x minus three, x plus five, कुछ ऐसा है, ठीक है, नॉन कांस्टेंट मतलब कांस्टेंट नहीं है, खाली नंबर नहीं है कि सेवन हो माइनस एट हो, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन नीचे अगर मतलब इसका उल्टा हो जाए, जस्ट इसका उल्टा, समझते जाना जी सर, जस्ट इसका कंडीशन का उल्टा हो जाए, बट बट लगा के लिख रहा हूं मैं, ध्यान से सुनिएगा, बट अगर हमारे पास एक पॉलिनोमियल है, ध्यान से सुनिएगा, एक एक फंक्शन है, we have a function f x, ठीक है, उसमें ऊपर और नीचे दोनों पॉलिनोमियल है, ऑब्वियस सी बात है दोनों पॉलिनोमियल होंगे, पर ऊपर जो है ना एक नॉन कांस्टेंट की बात हो रही है, नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल की बात हो रही है, ठीक है, और अपॉन नीचे में कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए, नीचे में कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए, ऊपर कांस्टेंट था नीचे नॉन कांस्टेंट था तो वो था, वो रैशनल पॉलिनोमियल कहलाएगा। पर इधर उल्टा अगर हो गया सर, उल्टा मतलब इसी का उल्टा कर दो, ऊपर अगर आ गया x माइनस थ्री और नीचे अगर आ गया टू, कांस्टेंट है ना टू, हाँ सर कांस्टेंट है, पॉलिनोमियल भी है। नॉन कांस्टेंट, हाँ ये नॉन कांस्टेंट है, सही बात है। तो इसको हम रैशनल पॉलिनोमियल, rational function नहीं कह सकते, नॉट अ rational function, ये नहीं होगा। क्यों बेटा? इसको ध्यान दीजिए, इसको ज्यादा हक, इस वाले फंक्शन पर ज्यादा हक है लीनियर फंक्शन का। ये लीनियर फंक्शन, ये पूरा का पूरा एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। कैसे sir? x minus three upon two को अपन ऐसे नहीं लिख सकते क्या? वन अपॉन टू बिल्कुल लिख सकते भाई। ये तो पूरा का पूरा एक ही पॉलिनोमियल है, ये तो पूरा का पूरा एक ही पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल कह ही नहीं सकते इसको, नहीं समझे? ये पूरा का पूरा एक ही पॉलिनोमियल है। मेरी बात सुन लो बेटा, two x plus three upon four, इन्होंने भी ऐसी एग्जाम्पल दिया, टू एक्स प्लस थ्री एक प्रॉपर नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, अपॉन फोर एक प्रॉपर कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। अगर नीचे कांस्टेंट आ जाता है तो आप इसको rational function नहीं पुकार सकते, not a rational function. Please do listen very carefully, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चंस भी दूंगा मैं आपको, कुछ examples भी लेंगे जिनमें मैं आपसे पूछूंगा बताओ इनमें कौन से कांस्टेंट पॉलिनोमियल्स हैं, कौन से नहीं है। Everything you are going to tell by yourself, don't worry. Done है, बिल्कुल डन है सर। आगे चलते हैं, ठीक है। I am raising this, ठीक है, I am raising this. Discussion लंबा चलेगा बेटा, अभी अभी टेंशन ना लो। कुछ examples देखते हैं दोस्त, है ना। Let us work upon some examples. ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। क्या ये हमारा एक रैशनल पॉलिनोमियल होगा? चेक करते हैं। थ्री एक्स प्लस वन, सर ये एक प्रॉपर पॉलिनोमियल है, नॉन कांस्टेंट नहीं है। नॉन कांस्टेंट मतलब कांस्टेंट वॉन्स्टेंट नहीं है, तो ये एक प्रॉपर पॉलिनोमियल है। इसको मैंने बोल दिया सर ये अपना पी एक्स है, प्रॉपर पॉलिनोमियल फंक्शन है ये, ठीक है। अपॉन टू एक्स प्लस थ्री, हाँ ये भी पॉलिनोमियल है, this is also a polynomial, तो इसको अपन ने जी एक्स बोल दिया। नीचे जीरो तो नहीं है ना? नहीं है सर, तो ये प्रॉपर हो गया यार, ये तो सही है। क्या है सर इसका मतलब? ये तो अपना, अपना rational function हो गया, ठीक है सर। इसको देख भाई, two x square plus three है ऊपर, सर ये तो पूरा पूरा पॉलिनोमियल है, है ना, इसको पी एक्स ले ले भाई। फाइव एक्स प्लस वन ये भी पॉलिनोमियल है सर, तो इसको जी एक्स ले ले भाई। लो नीचे जीरो तो नहीं बन रहा है ना, वो नहीं बन रहा है सर, तो ये p x upon g x के रूप में इसको दिखा दिया। ये क्या हुआ? Yes sir, this is a perfect rational polynomial. इसकी बात करते हैं, एच एक्स, एच एक्स, ठीक है, इसमें ऊपर हमको वन दिया, नीचे हमको थ्री एक्स प्लस वन दिया। अब मैंने क्या बोला, अगर ऊपर एक नंबर आ जाए, कांस्टेंट वाला फंक्शन आ जाए, कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए, पॉलिनोमियल कांस्टेंट पॉलिनोमियल है ना, वन वन टू माइनस एट, ये सब क्या है, नंबर्स है, खाली नंबर्स हैं, तो इनको कांस्टेंट पॉलिनोमियल्स बोलते हैं। अगर ऊपर एक कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए और नीचे नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए, तब हम इसको रैशनल पॉलिनोमियल बोल देंगे कि हाँ ये रैशनल पॉलिनोमियल है।
अब बताना बेटा आप लोग कि ये जो examples मैं लिख रहा हूं इसमें कौन कौन से रैशनल पॉलिनोमियल्स हैं और कौन कौन से नहीं है। I want the answers from your side बच्चा, ठीक है सर, डन। आपकी तरफ से मुझे आंसर चाहिए, ठीक है। नंबर वन, ठीक है, five x upon three x minus two. Number two, ठीक है, done, minus seven upon four x plus three. Number three, done sir, three x plus two, three x square plus two, ठीक है, अरे बन जा भाई, three x square plus two upon eight, ठीक है। Next fourth, five x square plus two x upon seven x, ठीक है। नेक्स्ट, ध्यान से सुन लो बेटा, ध्यान से सुनते जाओ, ठीक है। Two x square plus three upon minus five. चलो बताओ बेटा, ये है क्या, ये है क्या, बताओ बताओ बेटा। अरे लाइव क्लास नहीं है दादा, लाइव क्लास नहीं है, नहीं तो तुम सोचो सर हमें रिप्लाई क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है। फाइव एक्स सर ये एक पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट नहीं है, फाइव एक्स लगा हुआ है, कांस्टेंट सिर्फ फाइव होता तो कांस्टेंट हो जाता, ठीक है। थ्री एक्स माइनस टू ये भी कांस्टेंट नहीं है, पॉलिनोमियल है, प्रॉपर पॉलिनोमियल है, बिल्कुल प्योर पॉलिनोमियल है, ये भी प्योर पॉलिनोमियल है, तो इसको अपन p x upon g x लिख सकते हैं। तो ये पूरा एफ एक्स क्या हुआ, yes it is a rational polynomial. ये देखते हैं, अच्छा ऊपर इसके कांस्टेंट है, ऊपर कांस्टेंट है, मैं, मैं फिर बोल देना चाहता हूं, ऊपर कांस्टेंट नीचे नॉन कांस्टेंट, ऊपर कांस्टेंट नीचे नॉन कांस्टेंट, तो यस इसको हम एक rational function बोल सकते हैं, ठीक है। ऊपर कांस्टेंट माइनस सेवन पूरा एक फंक्शन है, ऑब्वियसली फंक्शन नहीं, ये प्रॉपर एक पॉलिनोमियल है, ये पॉलिनोमियल है, माइनस सेवन एक पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट फंक्शन भी कह सकते हैं, कांस्टेंट पॉलिनोमियल फंक्शन भी कह सकते हैं कि हाँ पॉलिनोमियल तो है, कांस्टेंट है, नीचे नॉन कांस्टेंट है, नीचे प्रॉपर प्रॉपर एक पॉलिनोमियल है, तो ऊपर अगर नंबर नंबर आ जाए और नीचे पॉलिनोमियल पूरा आ जाए तो उसको यस हम rational function बोल सकते हैं, तो ये भी रैशनल है, है ना, this is also, this is also. इसकी बात कर लेते हैं, <clears throat> डन। सर जी ऊपर यहां पर एक पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट नहीं है, नीचे खाली खाली नंबर है, नीचे खाली खाली नंबर है, इसका उल्टा, इसका उल्टा भैया नो है, इसका उल्टा नो, ये हमारा rational function कहलाने के लायक नहीं है, ये एक सिर्फ पूरा का पूरा एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, पूरा का पूरा एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। मैं कह देना चाहता हूं, लिख देना चाहता हूं, ऊपर अगर नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ जाए, ऊपर नॉन कांस्टेंट, नीचे सिर्फ नंबर नंबर लिखा हो, कांस्टेंट पॉलिनोमियल हो, सिर्फ नंबर नंबर लिखा हो, तो आप कहोगे नो No not R F, ये आर एफ यानी rational function नहीं होगा, ठीक है। रेस्ट टू आप बताओगे कि सही है कि गलत है, मतलब rational function होगा अथवा rational function नहीं होगा, ये अब आप बताओगे, ठीक है। डन सर, चलते हैं आगे। इसको इरेज कर रहा हूं मैं, I am raising this, ठीक है सर, ये सारा हो गया अपना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, ये आपको दिखाई है कि सर rational function जो एफ एक्स होगा वो पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल को फॉलो करेगा, a polynomial upon a polynomial, ठीक है। ऊपर पॉलिनोमियल नीचे पॉलिनोमियल, तो सर उनका जो रिजल्ट आएगा तो पॉलिनोमियल का जो रेशियो होता है वो एक रैशनल पॉलिनोमियल ही होगा। बस ध्यान रखना सर, बस याद रखना जो नीचे पॉलिनोमियल होगा ना वो कांस्टेंट पॉलिनोमियल नहीं होना चाहिए। अगर वो नीचे कांस्टेंट पॉलिनोमियल आ गया, ऊपर एक प्योर पॉलिनोमियल है, प्योर पॉलिनोमियल मतलब नॉन कांस्टेंट, ठीक है, तो हम इसको रैशनल पॉलिनोमियल नहीं कह सकते। ये बात अच्छे से अपने दिमाग में खोपड़ी में डाल लो, क्लियर है? डन सर, आगे चलते हैं। Domain and range of rational function. अब हमें डोमेन और रेंज की बातें करनी है। Let us talk about how to gain domain, how to gain range. के सर एक rational function की डोमेन और रेंज कैसे पता लगाई जाती है? बहुत आसान है, बहुत आसान है। एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं। Any fraction is not defined. जैसे सुनना, बहुत अच्छी से हम समझते हैं कि जो rational function होता है सर, जो rational function होता है वो रेशियो होता है ना, वो तो रेशियो होता, ठीक है। काहे का रेशियो होता? Ratio of polynomials, polynomial upon polynomials, यही होता है ना। अब कुछ भी चीज जब अपॉन में लिखते हैं, जैसे मान के चलो मैं लिख दूं five upon nine, three upon seven, अपन को पता है सर कि कोई भी रेशियो के नीचे जीरो नहीं आना चाहिए। मतलब अगर मैंने थ्री अपॉन जीरो कर दिया तो मैंने इसको बिगाड़ दिया, मैंने इसको इसको तबाह कर दिया, इसको डिस्ट्रक्ट कर दिया, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया मैंने, अगर नीचे जीरो आ गया तो। सबसे पहला काम तो यह है कि सर अगर ये पूरा पॉलिनोमियल जो रैशनल पॉलिनोमियल, जो rational function है, पूरी की पूरी रेशियो की बात होती है, मतलब सर मतलब सर मतलब एक पॉलिनोमियल px अपॉन दूसरा पॉलिनोमियल gx, हमें सिर्फ और सिर्फ इनपुट पता करते टाइम, इनपुट बोले तो डोमेन पता करते टाइम एक चीज बहुत दिमाग से रखनी है, दिमाग में सेट करनी है, घुसा के रखनी है कि हां ये एक rational function है, ठीक है, इसकी डोमेन क्या हो सकती है, इसकी डोमेन मतलब इसके अंदर इनपुट क्या क्या चीजें डाल सकते हैं हम x के फॉर्मेट में कि x is equal to one, x is equal to five, x is equal to infinity, x is equal to zero, x is equal to minus one, x is equal to three by two. हम क्या क्या टाइप के नंबर्स इसमें इनपुट दे सकते हैं, डोमेन क्या होगी, ये पता लगाने से पहले तुम एक बार जरा उसका डिनोमिनेटर देख लेना, यानी नीचे वाला पॉलिनोमियल देख लेना, वो तुम्हें जीरो होने से बचाना है। बात खत्म। तुम्हें बस और बस अगर तुम्हें डोमेन पता करनी है, अगर तुम्हें डोमेन पता करनी है एक rational function की, डोमेन ऑफ rational function की, तो तुम्हें एक काम करना है, एक छोटा सा काम। क्या सर? तुम्हें एक छोटा सा काम करना है, जो नीचे gx है ना, is not equal to zero करके सॉल्व कर देना। Gx is not equal to zero करके सॉल्व कर देना बेटा, ठीक है। एग्जाम्पल, तो मैं एग्जाम्पल बताता हूं, पहले तुम इतना पढ़ लो अच्छे से, फिर एग्जाम्पल सॉल्व कराता हूं, ठीक है। डन सर, चलो। हाँ भाई, तो अभी कहां थे अपन? Domain and range of rational function पे आ गए हैं सर, ठीक है। तो मतलब ये तो हो ही गया ऑब्वियसली। अभी देखना इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है, मैं तुमको इसमें इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाली चीज देखना। हमारे पास मान के चलो कोई रैशनल एक फंक्शन है, एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना जी सर। हमने एक rational function लिया f x is equal to बेटा x square minus four upon x plus one. बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल लिया मैंने, ठीक है, डन सर। अब बात ऐसी है कि ऊपर भी एक पॉलिनोमियल है, नीचे भी एक पॉलिनोमियल है। सही बात है सर, बिल्कुल सही बात है, ऊपर भी पॉलिनोमियल नीचे भी पॉलिनोमियल। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, f x is equal to p x upon g x? बिल्कुल सर, बिल्कुल लिखा जा सकता है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है इस बात की, तो ठीक है, done, p x upon g x, ठीक है, डन है, बिल्कुल डन है। क्योंकि सर ऊपर भी पॉलिनोमियल और नीचे भी पॉलिनोमियल है ना, पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल की बात हो रही है ना। अब बात हो रही है डोमेन निकालो भैया इसकी, इसकी डोमेन निकालो, बहुत गौर से सुनना जी सर। अब डोमेन कैसे निकलेगी बॉस? डोमेन मतलब इनपुट है ना, डोमेन का मतलब है बेटा इनपुट, डोमेन का मतलब है सर जी इनपुट की बात की जा रही है कि इनपुट वैल्यूज बताओ, इसकी इनपुट वैल्यूज हो क्या सकती हैं। अरे लिलीपुट इनपुट लिखना है, ठीक है, इनपुट वैल्यूज, ठीक है, ये पता करो, यानी कि वही यार x की वैल्यूज क्या क्या हो सकती हैं। तो सर इसके लिए हमको मात्र पहली चीज तो ये पहचानना पड़ेगा कि हाँ ये rational function है, और दूसरी चीज ये है कि हमें डिनोमिनेटर का खेल करना है। ऊपर कुछ भी हो जाए, ऊपर जीरो बन जाए, ऊपर फाइव बन जाए, ऊपर माइनस का कुछ बन जाए, ऊपर कुछ भी बन जाए, हमें उससे मतलब नहीं है। हमें रैशनल पॉलिनोमियल, rational function में, sorry not polynomial, rational function में नीचे वाला डिनोमिनेटर वाला जो पॉलिनोमियल होता है ना, उस पूरे पोर्शन को जीरो होने से बचाना है। उस पूरे पोर्शन को, इस पूरे पोर्शन को जीरो होने से बचाना है। तो हम लिखेंगे sir x plus one should not be equal to zero. तो वन उधर जाएगा, क्या आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा sir x is equal to minus one. कुछ समझ में आया? X is not equal to minus one.
क्या मतलब हुआ इसका? सिंपल सा एक बात, सिंपल सी एक बात है सर, इसका मतलब हुआ x कुछ भी वैल्यू हो सकती है, माइनस वन को छोड़ दो, x आप कुछ भी वैल्यू रख दो, मतलब इनपुट के तौर पर आप यहां x की जगह, इनपुट के तौर पर x की जगह सर आप कोई भी रियल नंबर रख सकते हो, बस एक्सेप्ट माइनस वन। ये है बेटा इसकी डोमेन, ये है इसकी डोमेन। सर आपने ऊपर वाले पॉलिनोमियल की तो बात ही नहीं करी, ऊपर वाला पॉलिनोमियल जीरो होता है हो जाए, वन होता है हो जाए। क्या होता है ना कि पॉलिनोमियल जो रैशनल पॉलिनोमियल है ना, ये एक तरह से एक रेशियो है, और रेशियो को जो रेशियो का आउटपुट है, रिजल्ट है, रिजल्ट भाई x की वैल्यू तुम कुछ डालो कुछ ना कुछ रिजल्ट मिलेगा, x की वैल्यू फाइव डाल दो कुछ ना कुछ रिजल्ट मिलेगा, x की वैल्यू टू टू डाल दो कुछ ना कुछ रिजल्ट मिलेगा। जो रिजल्ट है ना वो नॉट डिफाइंड नहीं आना चाहिए, क्योंकि रेशियो में सबसे बड़ा नाटक ही ये होता है सर कि जब हम समथिंग अपॉन समथिंग में नीचे अगर जीरो आ जाए, अगर नीचे जीरो आ जाए एक्स स्क्वायर माइनस फोर कुछ भी हो जाएगा सर, ये फाइव टेन ट्वेंटी माइनस टेन कुछ भी हो जाएगा, लेकिन अगर अपॉन में <clears throat> अपॉन में जीरो आ गया, मान के चलो एक्स की वैल्यू वन रख ली अपन ने, वन, ठीक है, वन रख, माइनस वन रख ली, अब माइनस वन का square one, one minus four three, तो ये आएगा minus three upon one minus one तो जीरो। यार ये तो नॉट डिफाइन हो गई, हमें ये होने से बचाना है, हमें इसका रिजल्ट नॉट डिफाइन होने से बचाना है, इसीलिए हम क्या करते हैं, ऊपर वाले पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, हम सिर्फ नीचे वाले पॉलिनोमियल को नॉट इक्वल टू जीरो होने से, मतलब जीरो होने से रोकते हैं। तो डोमेन क्या आएगी sir? Set of real numbers, set of real numbers, बस उसमें से माइनस कर दो, मतलब हटा दो माइनस का वन। देख लो दोस्त, जल्दी से देख लो। डन है? बिल्कुल डन है सर। ये हो गया डोमेन। क्या हो गया सर? ये हो गया बेटा अपना domain. Any fraction is not defined when its denominator is equal to zero. This is the key point that is used in finding the domain and range of a rational function. बात समझ में आ रही है सर? यस सर, बात समझ में आ रही है सर। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। आगे की बात करते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे सर? इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि भैया आपको जब भी डोमेन और रेंज निकालनी है तो आपको ये की पॉइंट याद रखना है rational function में कि अपॉन में जो है उसे जीरो होने से बचाना है, ठीक है। Done sir. <clears throat> Domain of rational function कैसे फाइंड करते हैं, ऑल्दो अपन देख चुके हैं फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं। The domain of a rational function is the set of all x values. Domain में x की ही वैल्यूज आती हैं, इनपुट की ही वैल्यूज आती हैं, कोई नई बात नहीं बोली इन्होंने कि domain is a set of values of x.
हट जा भाई, हट जा, क्या कर रहा है। Domain is the set of, is the set of all values of x. Set के अंदर लिख देता हूं मैं all values of x, all values of x बोले तो इनपुट की वैल्यूज, ठीक है सर, डन जी sir. All values of x that the function can take permissible inputs, जिसको मैं बोलता हूं अलाउड इनपुट्स। क्या मैं बोलता हूं? अलाउड इनपुट्स, ऐसे इनपुट्स जो फंक्शन एक्चुअली ले सके, है ना, तो अपन कह देंगे अलाउड इनपुट्स, अलाउड इनपुट्स यानी अलाउड वैल्यूज ऑफ एक्स, ठीक है sir, done. To find the domain of a rational function y is equal to fx, आपको y is equal to fx अगर फाइंड, ये आपको एक फंक्शन दिया गया, ठीक है, y is equal to fx is equal to, फिर से एग्जाम्पल लेते हैं दोस्त, है फिर से एग्जाम्पल लेते हैं, x cube minus eight upon two x plus three. Suppose ये अपना एक rational function. अब वो क्या कह रहा है सुनना, ये डोमेन निकालने की बात कर रहे हैं, ये डोमेन सिखा रहे हैं कि कैसे निकाला जाता है, जो अपन ऑलरेडी सीख चुके। डोमेन निकालने के लिए set the denominator not equal to zero and solve it for x, बात खत्म हो गई। डोमेन निकालने के लिए सेट द डिनोमिनेटर, ये जो डिनोमिनेटर है इसको, क्योंकि ये पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल चल रहा है, पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल का मतलब है rational function, rational function की डोमेन निकालनी है तो कुछ नहीं करना है, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये टू एक्स प्लस थ्री जो डिनोमिनेटर है, इसको नॉट इक्वल टू जीरो, भैया जीरो होने से बचाना है, ये जीरो नहीं होना चाहिए, बस इतना लिख के एक्स के लिए सॉल्व कर दो। थ्री वहां जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा, two x is, is not equal to minus three, two वहां जाएगा अपॉन में आ जाएगा, x is not equal to minus three by two. ये आंसर आ गया। क्या ये आंसर आया? नहीं, ये आंसर नहीं आया। हमें आंसर में ये मिल गया कि भैया x की वैल्यू, x की वैल्यू इनपुट होती है, x की वैल्यू बस ये नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होनी चाहिए का मतलब है बाकी सब हो सकती हैं, बाकी सब हो सकती हैं। तो set of all real numbers, domain क्या होगा फिर बेटा? Set of all real numbers, domain यानी कि x की वैल्यू, इनपुट वैल्यूज कौन कौन सी होंगी भाई? X बिलोंग करेगा, या आप कह सकते हो domain will be set of all real numbers, ठीक है, ऑल रियल नंबर्स, सारे रियल नंबर्स का set except minus three upon two, है ना। All real numbers other than the value of x mentioned in the last step, other than मतलब इसको छोड़ के, तो माइनस कर देंगे थ्री बाय टू, ये आंसर है। क्या है सर ये? डोमेन। ये डोमेन निकालने का तरीका है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे सर, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं, moving on to a next slide. I guess कि आपको इतना क्लियरली समझ में आ रहा है rational function के मुताबिक। फाइंड द डोमेन, अब हमको डोमेन निकालनी है, ठीक है, रेंज नहीं निकालनी है अभी, अपन को डोमेन निकालनी है, ठीक है सर। हमको फंक्शन दिया है f x is equal to y is equal to, है ना, f x is equal to y Is equal to ऐसे लिख सकते हैं अपन, ठीक है। ये दिया two x plus one upon three x minus two. पहले तो ये देख लो क्या ये rational function है? हाँ सर रैशनल है, क्योंकि पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल है। वेरी गुड, बहुत शानदार। इसका मतलब जो एफ एक्स हमें दिया है वो एक्चुअली पी एक्स यानी polynomial of x upon g x यानी पॉलिनोमियल ऑफ एक्स, यानी पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल है। और नीचे सर जी एक्स जो है ना वो जीरो भी नहीं है, it is not equal to zero, ये भी हमने देख लिया। ठीक है सर, ध्यान से सुनना बेटा। अब हमसे कहा गया कि डोमेन निकालो, तो भैया डोमेन निकालने का तरीका तो अभी हम सीख कर आए rational function के लिए। क्या सर डोमेन निकालने के तरीके में सर सबसे पहला स्टेप, दो ही स्टेप है सर। सबसे पहला स्टेप है डिनोमिनेटर को नॉट इक्वल टू जीरो लिख दो, बात खत्म। ये डिनोमिनेटर है three x minus two, three x minus two is not equal to zero. बस सॉल्व कर दो एक्स के लिए, टू वहां जाएगा भाई प्लस हो जाएगा, three x is not equal to two, three उधर जाएगा डिवाइड हो जाएगा, is not equal to two by three. अब कई बच्चे यही आंसर छोड़ देंगे, गलत है। स्टेप नंबर टू, ये तो पहला स्टेप है बेटा, फर्स्ट स्टेप है। स्टेप नंबर टू है कि domain will be equal to all real number का set, domain will be equal to सारे रियल नंबर का सेट, दैट इज आर. ठीक है, आर ये रियल नंबर का सेट हो गया, बस एक्सेप्ट दिस, एक्सेप्ट दिस का मतलब है माइनस टू बाय थ्री, ये आंसर आया। देख लो छोटा सा क्वेश्चन है ना, ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस करके ही हमारे कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया बड़े बिल्डअप हो जाएंगे, है ना, कि सर हम कह सकते हैं बढ़िया तरीके से हमने बिल्डअप करे हैं सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स। ठीक है सर, डन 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 डना डन डन, क्या बात है सर, क्लियर है? <clears throat> हाँ सर क्लियर है, अब तो क्लियर है। आगे चलते हैं, moving on to next rational function का नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं सर। नेक्स्ट स्लाइड पे क्या छुपा हुआ है सो that अपन बढ़िया तरीके से rational function को निपटा सकें, खत्म कर सकें। ठीक है सर, डन। चलो दोस्त इसको इरेज करता हूं मैं, देखता हूं नेक्स्ट स्लाइड क्या है। रेंज ऑफ rational function. अब हम रेंज कैसे निकालेंगे? डोमेन तो निकालना सीख गए बेटा, रेंज सामने हट गया, सामने से हट गया हूं मैं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, प्रॉपरली निकालेंगे कायदे से। ठीक है, डन। चलिए सर अभी चलते हैं अपन रेंज निकालने। देखो रेंज कैसे निकलेगी, ठीक है, पूरा देखना, एक एक स्टेप देखना, हर एक चीज डिटेल में समझाई जाएगी भैया, बिल्कुल भी उछला नहीं जाएगा। अच्छा, इस एग्जाम्पल, इस पूरे के पूरे प्रोसेस को इसी पर देखते हैं। Two x plus one, three x minus two, two x plus one, three x minus two, two x plus one, ठीक है, two x plus one upon three x minus two, ठीक है।
ये अपन को एफ एक्स दिया गया है, ठीक है, ध्यान से सुनना। यहां अपन ने डोमेन निकालना सीख ली, अब रेंज निकालना सीखते हैं, ठीक है सर, डन। तो सर जी रेंज कैसे निकलेगी इसकी, देखते जाना, स्टेप्स जो भी है उसको फॉलो करते जाओ, बस खत्म, ठीक है। पहला स्टेप होता है कि आपको जो एफ एक्स लिखा उसकी जगह y लिखना है, ठीक है सर, इसकी जगह y लिखना है, तो y is equal to two x plus one upon three x minus two. Step number one clear है? हाँ सर। स्टेप नंबर टू ये है कि ये जो y is equal to लिखा है ना, इसको बेटा x is equal to बनाओ, मतलब सॉल्व करो, काटा पीटी करो, मल्टीप्लाई डिवाइड प्लस माइनस जो करना है करो, x is equal to something आना चाहिए। तो अब हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है सर, अपॉन वन कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये इससे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। सॉल्व करते हैं, y into three x minus two is equal to one into this, तो ये तो टू एक्स प्लस वन ही रहेगा, ठीक है। तो three x y minus two y is equal to बेटा टू एक्स प्लस वन। अब x is equal to चाहिए तो बेटा इसके अंदर भी x है और इसके अंदर भी x है, है ना। तो एक काम करो, इन दोनों को एक साइड करो, इसको इधर बुला लो, तो three x y minus two x हो जाएगा बेटा वो यहां आके, और टू वाई वहां चला जाएगा, तो प्लस का टू वाई हो जाएगा, प्लस का वन। यहां से x कॉमन उठाएंगे बेटा, बचेगा three y minus two is equal to two y plus one. Clear है? हाँ सर क्लियर है। तो x is equal to क्या आया? X is equal to आया दोस्त two y plus one upon three y minus two. Clear है? बिल्कुल क्लियर है सर, हंड्रेड एंड टेन परसेंट clear है, ठीक है। तो x is equal to two y plus one, अपन एक बार क्रॉस चेक कर लूं मैं, y three x y minus two y is equal to two x plus one, तो ये टू टू एक्स इधर आ गया, माइनस का ये प्लस का हो गया, ठीक है। तो x common three y minus two आया, टू वाई, बिल्कुल सही, परफेक्ट। ये हो गया दूसरा सेट, दूसरा स्टेप अपना कंप्लीट, ठीक है। रेंज फाइंड करना है अपन को, ध्यान देना सर, रेंज निकालनी है अपन को, ठीक है। रेंज इसको हटा दूं, फाइंड रेंज लिख दूं, find range, find range of, ठीक है, डन सर। लो भाई सुनते जाना, यस सर सुन रहे हैं, ओके। तीसरा स्टेप, पहला स्टेप येलो कलर में, दूसरा स्टेप ये हो गया, तीसरा स्टेप ये है, बहुत बेसिक सा है, देखो ये लिखा है, पहला स्टेप देखो, if we have f x in the given equation या function, replace it with y. अपन ने सबसे पहले एफ एक्स की जगह वाई लिखा। दूसरा स्टेप देखो बेटा, solve the equation for x, x के लिए सॉल्व कर दो, x is equal to something.
ये जैसे ही आ जाए तो समझ जाना कि हाँ दूसरा स्टेप हमारा परफेक्टली कामयाब हो गया। तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप सुनो, तीसरा स्टेप सुनो, set the denominator of the resultant equation not equal to zero. जैसे हम डोमेन में करते थे ना, सीधा हमने फंक्शन का denominator not equal to zero रख देते थे डोमेन में। यहां अब दो स्टेप करने के बाद जो आएगा ये बेटा कहलाएगा, इसका डिनोमिनेटर ये रहेगा, तो हम three y minus two is not equal to zero लिखेंगे। समझ रहे हो? यस सर समझ रहा है। तो भैया सॉल्व करेंगे, y is not equal to two by three आएगा। क्या आएगा? टू बाई थ्री। अब जैसे ही आ जाए बस खत्म हो गया बेटा, आंसर आ गया। Set the denominator of the resultant equation not equal to zero, denominator के आगे नॉट इक्वल टू जीरो लिख दो and solve it for y, और y के लिए सॉल्व कर दो, बस खत्म, आंसर आ गया। Set of all real numbers except that, range क्या आ गया? Set of all real numbers other than the value of y. तो आपकी रेंज क्या आई बेटा? आपकी रेंज आ गई ऑल रियल नंबर्स, ठीक है, all real numbers minus except this, except two by three. लीजिए सर, डन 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 डन, ये आंसर आ गया है ना। ऑल द रियल नंबर्स, दुनिया भर के रियल नंबर्स आउटपुट के तौर पे आ सकते हैं। रेंज का मतलब होता है आउटपुट, है ना। दुनिया भर के नंबर्स आउटपुट बन के आ सकते हैं, बस टू अपॉन थ्री नहीं आ सकता है, बस टू अपॉन थ्री नहीं आ सकता है सर जी। क्लियर है? यस सर क्लियर है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर है। बढ़िया तरीके से समझ में आ रही होंगी चीजें, मुझे तो उम्मीद है यार, है ना, क्योंकि मैं चाहता हूं कि यार स्लोली स्लोली समझाऊं, वो ज्यादा अच्छा है रादर देन टू रन, है ना। दौड़ने से अच्छा है आराम से चलो, मुंह के बल गिरेंगे तो दर्द ज्यादा नहीं होगा। <laughs> चलो मूविंग ऑन, आगे चलते हैं सर जी और देखते हैं आगे की स्लाइड्स पर हमारे लिए क्या चीजें वेट कर रही हैं। चलो इसको इरेज करता हूं, ठीक है, आई एम इरेजिंग दिस। अच्छा एक क्वेश्चन है, खत्म है क्या? अच्छा और भी है, ठीक है। <clears throat> फाइंड द रेंज ऑफ, चलो पहले एक काम करेंगे, पहले अपन फंक्शन लिख लेते हैं f x two x plus one, ठीक है sir, upon three x minus two, ठीक है, ठीक है। इधर भी लिख लेते हैं फंक्शन, क्यों सर? बेटा डोमेन भी निकालेंगे और रेंज भी निकालेंगे, ठीक है, ताकि आपके प्रैक्टिस हो जाए सारे के सारे स्टेप्स, ठीक है सर, ठीक है। rational function चल रहा है, ध्यान रखना ये नॉर्मल फंक्शन नहीं है, ये rational function की बात हो रही है, ठीक है। तो सर जी पहले हम दिमाग में पहले हम ध्यान देते हैं जरा डोमेन पे। डोमेन में कुछ नहीं करना पड़ता है, डोमेन का मतलब होता है सर एक्स की वैल्यूज। डोमेन का मतलब क्या होता है दोस्त? एक्स की वैल्यूज, कि हम एक्स की वैल्यूज इनपुट क्या कर सकते हैं, बेसिकली इनपुट, है ना, अलाउड इनपुट्स, कि सर वो इनपुट जो एक्चुअली ये फंक्शन ले सकता हो, ठीक है। तो कैसे करते हैं उसमें? सिंपल है, उसमें तो सीधा सीधा नीचे वाला जो पॉलिनोमियल है a not equal to zero रख दो। जो भी नीचे वाला पॉलिनोमियल है three x minus two उसके आगे नॉट इक्वल टू जीरो लिख दो, बात खत्म। टू वहां जाएगा, माइनस से प्लस का हो जाएगा, ठीक है, is not equal to minus से प्लस का हो जाएगा, x is, is, is not equal to two by three. Sir ये जैसे ही आंसर आया लिख देंगे बेटा कि domain is equal to all real numbers. Domain क्या है बेटा? डोमेन है set of all real numbers except two by three, except two by three. तो टू बाई थ्री को माइनस कर दो करली ब्रैकेट में लिख के, इसको बोला जाता है all real numbers except two by three. अच्छा, यहां बात कर लेते हैं अपन रेंज की, जो रेंज इन्होंने निकालने की बात हमसे कही है, तो अब रेंज देख लेते हैं सर, ठीक है। रेंज कैसे निकालते हैं सर? तीन स्टेप है। रेंज कैसे निकालते हैं? तीन स्टेप है सर, बेसिक से तीन स्टेप है। रेंज का मतलब होता है sir basically they are talking about outputs, कि भैया आउटपुट्स क्या क्या आ सकते हैं इसके, ठीक है। तो आउटपुट्स क्या क्या आ सकते हैं sir, they are talking about outputs. Simple है, बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही सादा है। क्यों? देखो बताता हूं, कुछ नहीं करना होता। पहला स्टेप होता अगर एफ एक्स है तो उसकी जगह y लिखो, y is equal to two x plus one upon three x minus two. ये तो पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप होता है दोस्त, इसको सॉल्व करो, जैसे y is equal to something है, हमें x is equal to something चाहिए, तो सॉल्व करते हैं बच्चा। तो y bracket three x minus two लिखेंगे बेटा, थ्री एक्स माइनस टू यहां आ जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई में, टू एक्स प्लस वन इधर रहेगा, three x y, three x y minus two y is equal to two x plus one. पुराने वाले जैसा लग रहा है तो पिछले वाले जैसा सेम है क्या? नहीं यार, सिंबल्स चेंज है, माइनस का है वहां प्लस का था, ठीक है। आ, x इसको यहां लाते हैं, three x y minus two x is equal to plus का टू वाई प्लस वन, ठीक है। यहां से x कॉमन लेते हैं बेटा, थ्री वाई और माइनस का टू, थ्री वाई और माइनस का two is equal to two y plus one. इस पूरे को वहां भेज दो तो x is equal to बना two y plus one upon two y plus one upon three y minus two. और जैसे ये आ जाए रुक जाना, थम जाना जरा, क्यों? क्योंकि सर ये x is equal to something आ गया। बस रेंज में बस एक काम ये करना पड़ता है यहां तक, इसके अलावा बस बात खत्म हो गई बेटा। अब इसका डिनोमिनेटर, नेक्स्ट सेकंड स्टेप है, इसका डिनोमिनेटर उठा के नॉट इक्वल टू जीरो रख दो, three y minus two is not equal to zero. इसका डिनोमिनेटर उठा के सीधा सीधा आप नॉट इक्वल टू जीरो रख दो, तो आंसर क्या आएगा सर? ये यहां जाएगा, माइनस से प्लस हो जाएगा, three y is not equal to two, y is not equal to two by three. तो आंसर क्या आया? आंसर आया बेटा, आप रेंज कह सकते हो कि आंसर आया range is set of real numbers except two by three. इसका भी आंसर सेम आया। जल्दी से देख लो, खत्म करते हैं sir, so that we may move on और आगे कंटिन्यू करें। डन सर, बिल्कुल डन।
चलो भाई एक आध क्वेश्चन ऐसे ही करते हैं अपने दिमाग से, ठीक है, अपने अपने आप से एक क्वेश्चन लिखते हैं और देखते हैं सर कैसे हो पाएगा, ठीक है। जैसे क्वेश्चन में मैं तुमको एक फंक्शन देता हूं, f x is equal to दोस्त sir five x plus two upon three x minus one, ठीक है। चलो सर जी इसका डोमेन निकालो, चलो डोमेन निकालते हैं, ठीक है। डोमेन कैसे होगा? डोमेन तो डायरेक्ट सर डिनोमिनेटर को नॉट इक्वल टू जीरो लिख दो, है ना। डोमेन का मतलब है डायरेक्टली, डायरेक्टली डिनोमिनेटर को, जो डिनोमिनेटर है, क्योंकि पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल है ना, हाँ सर, तो three x minus one is not equal to zero और x के लिए सॉल्व कर लो, three x is not equal to one, minus one वहां वन चली जाएगी, x is not equal to one by three. तो भैया इसका तो डोमेन यानी इनपुट तो आ गया सर, क्या set of all real numbers, उसमें से माइनस कर दो, उसमें से बस वन अपॉन थ्री नहीं चाहिए हमें, है ना, it should not be equal to one upon three. अब आती है बारी बेटा, डोमेन हो गया, रेंज, चलो रेंज निकालें सर, है ना, रेंज निकालते हैं। रेंज के लिए क्या है सर? रेंज के लिए तरकीब वही है कि सबसे पहले y is equal to लिखो, है ना, जो भी दिया है y is equal to five x plus two, ठीक है, अपॉन थ्री एक्स माइनस वन, फिर इसका मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके x is equal to बनाओ। पहला स्टेप तो यही हो गया। दूसरा step y into three x minus one, y into three x minus one is equal to बेटा फाइव एक्स प्लस टू। देखो करना कुछ नहीं है यहाँ, बस आपको x के इक्वल बनाना है, जैसे ये y के इक्वल था ना, ऐसे ही x के इक्वल में क्रिएट कर दो इक्वेशन, ठीक है, डन सर। तो three x y minus y is equal to five x plus two, ठीक है, तो x यहां लाओ, y वहां ले जाओ, ठीक है, three x y minus five x is equal to plus का y प्लस टू, y उधर जाके प्लस हो जाएगा, x कॉमन ले लेंगे बेटा, यहां आएगा three y minus five is equal to y plus two, ठीक है, डन सर, सिंपल है। ये वहां जाएगा तो x is equal to y plus two upon three y minus five, y के अपॉन y के इक्वल में अपन ने अपन ने बना दिया, अपॉन ने कह रहे हैं y के इक्वल में अपन ने x के इक्वल में अपन ने बना दिया भैया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है? दो स्टेप हो गए, तीसरा स्टेप क्या है सर? तीसरा स्टेप सिंपल है, जो इसका डिनोमिनेटर अब आया उसको नॉट इक्वल टू जीरो लिख दो, three y minus five is not equal to zero, five वहां जाएगा, three five three y is not equal to plus का five, y is not equal to five by three. जैसे अपन ने ये चीज देखी अपन समझ गए, अपना आंसर आ गया क्या कि सर जी रेंज जो है ना, रेंज जो है ना ये क्या है सर? ये है set of real numbers, set of real numbers बोले तो आर, उसमें से माइनस कर दो फाइव अपॉन थ्री।
ये आंसर आ गया है ना, ऐसे ही मन से ले लिया था मैंने क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था अपना, ठीक है। आई होप अब क्लियरिटी हो गई होगी, बिल्कुल क्लैरिटी हो गई होगी कि क्या है, कैसे है, कैसे सॉल्व करना है, एवरीथिंग मस्ट बी क्लियर। अभी चलते हैं अपन आखिरी, अ, अपने, अ, कह सकते हैं टॉपिक पे, और इस टॉपिक के बाद भैया टाटा बाय बाय हो जाएगा इस वीडियो से अपना, ठीक है सर। डन डना डन डन सर, बिल्कुल डन। आगे चलते हैं सर, ठीक है, डन सर। इरेज करता हूं इसको सो that अपन आगे चल सकें। इसमें रेंज और डोमेन दोनों सेम आए थे अपने, है ना। चलो, inverse of a rational function, किसी rational function का इनवर्स कैसे आता है? देखो सिंपल है, मेरी बात सुनना। वैसे इनवर्स 11th क्लास के हिसाब से थोड़ा सा हाई है, थोड़ा सा हाई, बट स्टिल देख लो। इनवर्स निकालने का तरीका क्या है? किसी भी फंक्शन का इनवर्स तब आता है जब वो function one one and onto दोनों हो। अब ये वन वन क्या है, ऑन टू क्या है, इंजेक्टिव क्या है, सर्जेक्टिव क्या है, ये आपको 11th नहीं 12th में पता चलेगी, बट स्टिल थोड़ा सा देख लो, समझ में आ जाएंगी चीजें तो अच्छी बात है, नहीं आएंगी तो आपकी इच्छा है, ठीक है। To find the inverse of a rational function y is equal to f x, replace f x with y, interchange x and y, solve the resultant equation for y, the result would give the inverse f x. देखो जैसे मान के चलो अपन ने एक एग्जाम्पल के तौर पे एक rational function ले लिया, ठीक है, वही f x is equal to, uh, x minus two upon x plus one, बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है, डन सर, सुनते जाओगे मजा आएगा, ठीक है सर। अब बात हो रही है कि इसका इनवर्स निकालो, एफ इनवर्स एक्स निकालो, ये एफ एक्स का इनवर्स एफ इनवर्स एक्स ऐसा होता है, बता चुका हूं मैं, पुरानी वीडियोस अगर मेरी देखी होंगी तो तुम्हें पता होगा एफ इनवर्स एक्स कैसे लिखा जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप होता है अगर आपको एफ इनवर्स निकालना तो इसको वाई लिखो, ठीक है सर, लिख दिया, x minus two upon x plus one वैसे ही लिखो, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप होता है बेटा, जहां जहां x उधर y लिख दो, जहां जहां y उधर x लिख दो, मतलब y की जगह x आ जाएगा और x की जगह y, y minus two upon y plus one. इतनी बात क्लियर है। देखो interchange x and y, x and y का इंटरचेंज कर दो, ठीक है, okay. Solve the equation for y। अभी x is equal to something लिखा है ना ये, हाँ सर, इसको y is equal to something बनाओ, तो सर इसका रेसी, इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा, बिल्कुल सॉल्व करना पड़ेगा, is equal to y minus two, x का मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा, x into y plus x one जा x is equal to y minus two, ठीक है। y is equal to something बनाना है तो xy के पास इस y को बुलाओ, माइनस वाई हो जाएगा is equal to two minus x minus two, ठीक है, माइनस एक्स माइनस टू, यहां से y बेटा कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में आएगा x minus one is equal to minus x minus two, y is equal to कितना आएगा दोस्त, minus x minus two upon x minus one.
ऊपर से माइनस कॉमन ले लो तो ये आ जाएगा माइनस कॉमन लेके x प्लस का टू भी प्लस का अपॉन x माइनस वन। इस माइनस को यहां इंटरेक्ट करा दो तो y is equal to आएगा x plus two upon one minus x. क्या आया सर ये? ये आ गया हमारा, ये आ गया जो आया ना आंसर, ये ही है हमारा क्या, f इनवर्स x। ये f इनवर्स x। लो भैया f इनवर्स x निकालना भी बट कितना आसान है, बिल्कुल आंसर है। The result would give the inverse f inverse x। खत्म, कितना इजी था। F इनवर्स यानी किसी फंक्शन का इनवर्स फंक्शन निकालना is really very easy, not a big task at all, right sir? 110% right. I hope आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा, बढ़िया लगा होगा, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक चीज क्लियर हो गई होगी। अच्छा एक और क्वेश्चन है अभी, फाइंड द इनवर्स। लो यार इनवर्स भी है, निकालो यार इनवर्स। चलो सर फंक्शन दिया है f x two x minus one, ठीक है, अपॉन एक्स प्लस थ्री, ठीक है। अगर इसका फंक्शन का इनवर्स ये मांग रहे हैं ना तो ये वन वन ऑन टू दोनों होगा, ठीक है। अब ये वन वन क्या है, ऑन टू क्या है, बताऊंगा बेटा, सब्र रखो, नेचर होता है एक, एक फंक्शन का। सबसे पहला स्टेप होता है सर एफ एक्स की जगह हमें y लिखना है। सबसे पहला स्टेप इज एफ एक्स की जगह हमें y लिखना है। Y is equal to two x minus one upon x plus three sir, ठीक है, डन, क्लियर है? हाँ सर। दूसरा स्टेप होता है चेंज कर दो, इंटरचेंज कर दो, y की जगह बेटा x लिख दो और x की जगह y, तो two y minus one upon y plus three, है ना, x की जगह थ्री, x की, x की जगह y, x की जगह y। फिर उसको सॉल्व कर दो कि y is equal to something आ जाए। सॉल्व करो, ये x is equal to something है ना, y is equal to something आ जाए, तो x का मल्टीप्लाई y प्लस थ्री से होगा sir is equal to two y minus one, है ना, तो y x का मल्टीप्लाई अंदर करा देते हैं, x y plus three x is equal to two y minus one. Y equal to तो इसमें भी y है, इसमें भी y है भाई, एक साथ करो, x y minus two y is equal to minus three x minus one, three x को भी वहां भेज दिया, y कॉमन ले लेंगे बेटा, ब्रैकेट में बचेगा x minus two is equal to minus three x minus one. Clear है? हाँ सर। अब क्या करेंगे, y bracket x minus two is equal to minus three x minus one, ठीक है सर, डन। इसको पूरे नीचे ले जाएंगे, डिवाइड करेंगे, y is equal to minus three x minus one upon x minus two. Done sir, बिल्कुल डन। माइनस कॉमन ले लो बेटा, ऊपर माइनस कॉमन लेंगे तो प्लस का थ्री एक्स बचेगा, प्लस का वन बचेगा।
upon x minus two. अब ये जो x minus two है ना, इसको इस माइनस को यहां इंटरेक्ट करा दो तो ज्यादा सही लगेगा। ये y is equal to three x plus one upon x minus two की जगह टू माइनस एक्स हो जाएगा, है ना, सिंपल पलट जाएंगे। ये जो आया ये हमारा आंसर आया, बस y करके नहीं लिखेंगे, in spite of y we will write, y की जगह हम क्या लिखेंगे बेटा, इस f x का इनवर्स है यार ये, तो f inverse x is equal to three x plus one upon two minus x. लो भाई डन, ठीक है, खत्म है क्या? हाँ सर खत्म है, चलो बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो सो that अपन इसको कंप्लीट करें और भाई टाटा बाय बाय कहते हैं इसको सेशन को, ठीक है, डन सर। चलो I hope आपको बढ़िया मजा आया होगा और सारे के सारे क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट सब समझ में आए होंगे। एक बार रिकॉल कर लेते हैं। हाँ यहां से शुरू करा था सर, rational function समझे थे, कोई भी functions जो बेसिकली दो पॉलिनोमियल के रेशियोज के फॉर्म में लिखे हो कि भैया ऊपर भी एक आ, आपको पॉलिनोमियल दिख जाए px, px का मतलब है पॉलिनोमियल, नीचे भी आपको gx एक पॉलिनोमियल दिख जाए, तो समझ जाना इस फंक्शन ऑफ x को आप क्या बोल दोगे, इसको आप बोल दोगे rational function. क्या बोल दोगे, rational function. बस एक चीज याद रखना सर, नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, डन सर। इतनी बात क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इतनी बात क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। फिर बात हो गई थी भैया नंबर नंबर की, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये तो, बहुत ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट थे ये, ठीक है, कि सर कभी भी आपको पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल मिले, ऊपर अगर नंबर मिल जाए, नंबर मतलब कांस्टेंट, और नीचे नॉन कांस्टेंट मिले तो वो रैशनल होगा। मतलब कैसा, ऊपर जैसे मान के चलो कोई नंबर मिल गया माइनस टू, है ना, और नीचे मुझको एक प्रॉपर पॉलिनोमियल मिला sir four x plus three, तब मैं इसको कह सकता हूं कि हाँ यार ये एक रैशनल पॉलिनोमियल है, rational function है, सॉरी। अगर मुझे ऐसा उल्टा मिल गया, उल्टा उल्टा उल्टा, मतलब नीचे नंबर और ऊपर एक पॉलिनोमियल, जैसे ऊपर मिल जाए फोर एक्स प्लस थ्री और नीचे मिल जाए माइनस टू, तब सर हम इसको rational function नहीं कह सकते, we can not call it a rational function. ये प्रॉपरली एक लीनियर फंक्शन कहलाएगा, लीनियर यानी पॉलिनोमियल फंक्शन कहलाएगा, ये पॉलिनोमियल है। Done sir, yes sir, example आपको दिए गए थे, अच्छे से पढ़ लेना। Next sir, next domain and range, ये इंपॉर्टेंट चीज थी, डोमेन एंड रेंज से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है ही नहीं है इसमें, है ना। डोमेन निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए, डोमेन का मतलब है इनपुट, इनपुट का मतलब है एक्स की वैल्यूज, एक्स की वैल्यूज का मतलब है हमें ऐसी ध्यान देना है rational function में, खासकर ध्यान ये देना होता है कि rational function में क्या होता है ना, ऊपर px होता है मतलब एक पॉलिनोमियल, नीचे gx होता है यानी नीचे भी एक पॉलिनोमियल, और हमें पता है कि ये एक ये एक रेशियो होता है ना, rational function एक रेशियो होता भाई, ये समथिंग अपॉन समथिंग क्या है, रेशियो। तो अगर मुझे इसके रिजल्ट को अच्छा रखना है, रिजल्ट मतलब आउटपुट को अच्छा रखना है, तो इनपुट मुझे संभल के सेलेक्ट करनी पड़ेगी, और इनपुट का मतलब है डोमेन। ये चीज जीरो नहीं बननी चाहिए, ये चीज जीरो नहीं बननी चाहिए। G x must not be equal to zero. कोई भी पॉलिनोमियल हो, ऑल्दो अपन डिस्कस कर चुके, x minus five upon two x plus one. अब ये दिया आपसे, कहा गया कि भैया इनपुट बताओ, यानी कि डोमेन बताओ, आप क्या क्या रख सकते हो, कैसी कैसी डोमेन हो सकती है। कुछ नहीं करना है, रैशनल पॉलिनोमियल है, rational function है, पहचान गए, पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल है, पहचान गए। नीचे वाला पॉलिनोमियल जो है ना बेटा is not equal to zero करके x की वैल्यू निकालो, x is not equal to minus one by two आएगा। अब आपका डोमेन आ गया। डोमेन क्या आया सर? डोमेन आ गया आपका ऑल रियल नंबर का सेट है ना, रियल नंबर का सेट माइनस उसमें से बस ये छोड़ दो, माइनस वन बाई टू, ये छोड़ के बस, तो ऐसे निकलती है डोमेन। रेंज भी इजीली निकल जाती है, रेंज में बस थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ता है, उल्टी पुल्टी करनी पड़ती है, मतलब वैसी उल्टी पुल्टी नहीं, पर हाँ इजीली निकल जाता है रेंज। डोमेन निकाल ली थी, रेंज निकाल ली थी, है ना, इनवर्स निकाल लिया था। I hope आपको पूरा का पूरा सेशन मस्त बढ़िया लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना और फीडबैक्स जरूर देना अपने कमेंट बॉक्स में। Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost education for all the classes of K twelve, that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक सारी क्लासेस, सारे सब्जेक्ट्स अपना CBSE इंग्लिश मीडियम बोर्ड के सारे प्यारे प्यारे बच्चों को पूरी पढ़ाई कराई जाती है, उनका पूरा सिलेबस एंड पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाता है टॉप क्लास क्वालिटी वीडियोस के फॉर्म में, और सारे वीडियोस आपको मिलते हैं properly 100% free of cost. चाहे आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देखो, वेबसाइट पर देखो या एप्लीकेशन पर देखो, हर जगह आपको वीडियोस हम फ्री ऑफ कॉस्ट ही प्रोवाइड कराते आ रहे हैं। ठीक है, हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व यानी कक्षा छह से कक्षा बारहवीं तक की किसी भी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं, UP board, MP board, Bihar board, अपना दिल्ली बोर्ड और राजस्थान बोर्ड, ये पांच स्टेट बोर्ड्स जो हिंदी मीडियम में डील करते हैं, इनमें से किसी भी बोर्ड का कोई भी बच्चा है ना जो क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ाई कर रहा है, Magnet Brains Hindi medium YouTube channel भाई आप ही के लिए है, मतलब आप ही के लिए है। ऐसे हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए बेस्ट क्वालिटी कंटेंट हम अपने हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड कर रहे हैं, which is Magnet Brains Hindi medium. तो भैया हिंदी मीडियम वाले बच्चे बिना किसी रोक टोक के वहां सीधे जा सकते हैं और अपनी पढ़ाई को एक अलग ही उड़ान दे सकते हैं, क्योंकि वहां पर भी टॉप क्लास क्वालिटी वाले वीडियोस के साथ साथ आपको इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोस देखने को मिलेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहां कराए जा रहे हैं, ncert वहां कंप्लीट कराई जा रही है, आपके मिक्स क्वेश्चंस वहां कंप्लीट कराए जा रहे हैं, मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन वहां कंप्लीट कराए जा रहे हैं, every every everything in detail वहां पर आपको पढ़ाया जा रहा है। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करना है मेरे प्यारे बच्चे, मैं बात कर रहा हूं क्लास सिक्स से लेकर class twelve English medium CBSE board वाले बच्चों की, कि अगर आपको सच्ची में बढ़िया वाले नोट्स की जरूरत है ना, बेस्ट नोट्स, तो उसके लिए तुम्हें कुछ नहीं करना है, वेबसाइट ओपन करना, Grab E-Notes पे क्लिक कर देना, बस। वेबसाइट है www.magnetbrains.com, एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल ही जाएगी। Grab E-Notes पे क्लिक करोगे and just select a class that is from six to twelve. Class six to twelve select कर लेना जिस भी क्लास में हुआ, वैसे तो आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ के ही बच्चे होगे, और अपना सब्जेक्ट चूज कर लेना जिस भी सब्जेक्ट के बेस्ट एंड बेस्ट नोट्स आपको चाहिए। बढ़िया डाउनलोड करके पढ़ाई करना शुरू कर देना। जल्दी मिलेंगे जनाब in next video. Till then happy learning, take care, bye.